लए हैं agree कि नमस्कार आप देख रहे हैं निक्स्ट्नाइललाइफ र में हूं आपके साथ अंकिता मिश्रा अंजू अब पाकिस्तान में रह करके भारत के गुरगान गा रही है अंजू अब पाकिस्तान में रह करके पच्टा रही है अंजू को अब जल्द से जल्द भारत वापस लोटना है और इसके लिए अंजू हर संभव प्रयास कर रही है पाकिस्तान में अंजू का वीजा बढ़ा दिया गया है लेकिन इसके बावजूद अब भारत आना चाहती है उसका दावा है कि उसे अपने बच्चों के लिए भारत आना है लेकिन क्या सच में वो अपने बच्चों के लिए ही भारत में आना चाहती है या फिर वो हमेशा के लिए भारत में आ करके दुबारा से बसना चाहती है ये एक बड़ा मसला है अंजू की किसी भी बात पर विश्वास नहीं किया जा सकता है क्योंकि अंजू ने कई बार जूट का सहारा ले करके पाकिस्तान में कई बार अपने परिवार को गुमराह किया अब अंजू का एक लेटिस्ट वीडियो सामने आया है पहले वीडियो में दिखाया जा रहा था कि अंजू ने 14 अगस्त को पाकिस्तान में आजादी का जश्ट मनाया अंजू के कारती हुई नजर आ रही थी और साथ ही उसके नसुरुल्ला भी था अभी कैसी तस्वीर साम लिए यह साम बाब हैं देखे यह पूरी रेपॉर्ट भारत के भिवारे से पाकिस्तान गई अंजू का सोसल मेडिया पर आए दिन एक नाएक वीडियो वायरल होता है यह वीडियो खुब सुरक्यों में आता है अंजू अब पाकिस्तान से भारत आने की बात कर रही है अगी अंजू अब बार बार अपने बच्चों का जिक्र कर रही है। साथ ही एक तस्वीर भी सोशल मीडिया पर अंजू ने शेयर की थी। इस तस्वीर में वो अपने बच्चे के साथ नज़र आ रही थी और साथ ही मिस यू भी लिखा था। अब अंजू ने 15 अगस्त को स् मनाया है। बता दे कि 14 अगस्त को एक वीडियो अंजू के खूँ वाइरल हो रही थी जिसमें अंजू पाकिस्तान के आजादी पर केक काटी हूई नज़र आ रही है। तो वहीं अब एक और वीडियो वाइरल हो रही है जिसमें अंजू के गाल पर तिरंगे का निशान है स साथ ही के सरिया रंग के डुपटे में अंजू नजरा रही है इस लुक को देख करके अब जो लोग हैं वो काफी जादा नाराज है दरसल अंजू अब ये दिखाने के कोशिश कर रही है कि उसे भारत से कितनी महबत है खाल में ही अंजू ने कहा था कि पाकिस्तान बहुत सुन्दर है उसे पसंद आया लेकिन वो भारत की बेटी है भारत में उसका जन्म हुआ वो भारत जाएगी पाकिस्तान अच्छा है खुबसूरत है तो उसे भारत भी उतना ही पसंद है वो भी उतना ही खुबसूरत है बता अंजू के पहले पती अर्विंद का साफ कहना है कि अगर अंजू भारत आती है तो फिर वो यहां से जिन्दा पाकिस्तान नहीं जा पाईगी और रही बात बच्चों की तो बच्चे को अंजू पाकिस्तान में नहीं ले जाएगी मतारे यहां पर दोनों अपने आपसी जंग की वज़स सुर्ख्यों में जहां अर्विंद अंजू पर काफी खफा है और साथ ही बच्चों को ना ले जाने की बात कर रहा है तो वही बार बार अंजू के वल यही दावा कर रही है कि वो भारत में जरूर आएगी और साथ ही अ आगे आने वाले भुश्य में उसके साथ क्या कुछ होता है लेकिन एक बात तो साफ है कि अंजू को आपकेस्तान में जाकर एक बात समझ आ चुकी है कि कौन सा देश उसके लिए बहतर है अब एक बात तो साफ है कि इस पूरे मामले को सामने आने के बाद अंजू काफी पश्टा रही है पाकिस्तान में रहने के बाद अब देखना ये है कि अंजू क्या सच में भारत में आ पाती है क्या भारत में वीजा के जरीए उसकी एंट्री होती है क्या भारत के सरजमी पर आने के बाद अंजू को वह सम्मान मिल पाता है हाला क अंजू ने कई बार अपने वीडियो के जरीये ये वताया है कि जो भी बात करनी है उससे करिए जो भी सवाल पूछने है उससे करिए और वो त्माम सवालों के जवाब भी देगी अब देखना यह कि अंजू इस पूरे मामले में किस तरीके से अपना रुख रखती है हला कि यह जो वीडियो है जो कि तस्वीर जो सामने आ रही है स्वातंतरता दिवस की काफी चौकाने वाली है पाकिस्तान में भारत का जंडा अंजूने लहराया है फिलाले इस वीडियों में इतना ही देखते रहे नक्स्नाइल लाइव